हेलो एवरीवन, तो आज मैं आपको पढ़ाऊंगी class 11 से एक और इम्पॉर्टेंट पोएम जिसका नाम है father to son और इसके जो पोएट है उनका नाम है एलिजाबेथ जेनिंग्स। तो ये जो पोएम है ये फादर के पॉइंट ऑफ व्यू से लिखा गया है, जिसका फर्स्ट स्टैंजा है I do not understand this child, though we have lived together now in the same house for years, I know nothing of him, so try to build up a relationship from how he was when small, yet have I killed. तो इस स्टैंजा में जो फादर है वो अपने फीलिंग्स के बारे में बताते हैं कि उनके बेटे के साथ उनका रिलेशनशिप कैसा है। वो कहते हैं कि वो अपने चाइल्ड को, अपने बेटे को समझ ही नहीं पा रहे हैं। वो कहते हैं कि वो इतने सालों से वो दोनों एक ही घर में रहते आए हैं एक साथ, लेकिन इसके बावजूद भी वो उसको समझ नहीं पा रहे हैं। वो कहते हैं कि वो उसके बारे में कुछ नहीं जानते, उसके लाइक्स, उसके डिसलाइक्स, उसको क्या पसंद है, उसको क्या नापसंद है, कुछ नहीं जानते। वो कहते हैं कि काश उनका रिलेशनशिप जो है जब वो छोटा था वैसा ही हो जाए, यानी कि जब वो छोटा था तो उसके फादर के साथ उसका जो बॉन्डिंग था वो बहुत ही अच्छा था। तो वो आशा करते हैं कि काश उनका रिलेशनशिप जो है वो पहले की तरह हो जाए और उन्होंने एक दूसरे के बीच में जो बॉन्डिंग थी उसको खो दी है तो वो फिर से मिल जाए। तो सेकंड स्टैंजा है the seed I spent or sown it where the land is his and none of mine, we speak like strangers, there is no sign of understanding in the air, the child is built to my design, yet what he loves I cannot share, silence surrounds us. तो इस स्टैंजा में जो पोइटिस है वो कहना चाहती हैं कि हर फादर चाहते हैं कि उनका जो बेटा है वो उनकी बातों को माने और वो वैसा ही बने जैसा वो चाहते हैं। तो इस स्टैंजा में जो फादर है वो कहते हैं कि उन्होंने एक सीड लगाया था, एक बीज लगाया था और उन्होंने एक्सपेक्ट किया था कि वो ट्री जो बड़ा होकर, यानी कि उनका जो बेटा है वो बड़ा होकर वैसा ही बनेगा जैसा कि वो चाहते हैं। लेकिन अब वो कहते हैं कि उन्होंने जो सीड लगाया था वो एक ऐसी ज़मीन पर लगाया था जो उनकी नहीं है बल्कि उस चाइल्ड की खुद की है। तो कहने का मतलब यह है कि जो फादर है वो एक्सपेक्ट कर रहे थे कि उनका जो बेटा है वो वैसा ही बने जैसा वो चाहते हैं, लेकिन उनका जो बेटा है वो वैसा बनता है जैसा वो खुद चाहता है। फिर आगे हमें बताया गया है कि जब फादर और सन एक साथ रहते हैं तो वो एक दूसरे के साथ स्ट्रेंजर्स की तरह बात करते हैं, यानी कि एकदम अजनबी की तरह बात करते हैं। वो इतने सालों से एक दूसरे के साथ एक ही घर में रहते आए हैं, इसके बावजूद भी उन दोनों के बीच में अंडरस्टैंडिंग नहीं है और वो एक दूसरे के साथ अजनबी की तरह पेश आते हैं। इसके बाद आगे हमें बताया गया है कि जो चाइल्ड है वो अपने फादर के साथ ही बड़ा हुआ है, यानी कि वो अपने फादर के साथ ही रहते रहते बड़ा हुआ है। इसके बावजूद भी वो अपने फादर की तरह बिल्कुल भी नहीं है और उसके जो फादर है वो अपने चाइल्ड के बारे में बिल्कुल भी नहीं जानते, उसके लाइक्स उसके डिसलाइक्स को नहीं जानते और वो हमारे साथ शेयर भी नहीं करना चाहते क्योंकि वो जानते ही नहीं हैं।
और यूजुअली जब father और सन एक दूसरे के साथ रहते हैं तो आसपास साइलेंस का माहौल बना रहता है। तो थर्ड स्टैंजा है, I would have him prodigal returning to his father's house, the house he knew, rather than see him make and move his world. I would forgive him too, shaping from sorrow a new love. तो यहाँ पर जो father है वो कहते हैं कि वो अपने बेटे को प्रोडिगल बनने देंगे। प्रोडिगल का मतलब होता है जो ज़्यादा पैसे खर्च करता है। तो यहाँ पर जो father है वो कहते हैं कि वो अपने बेटे को प्रोडिगल बनने देंगे, क्योंकि उनको लगता है कि अगर वो उसे रोकेंगे या फिर उसको टोकेंगे तो हो सकता है कि उनका जो बेटा है वो अपनी खुद की एक दुनिया बना ले और उसे कुछ फ़र्क ही ना पड़े कि घर में क्या हो रहा है, जिसकी वजह से क्या होगा कि जो बेटा है वो father से डिटैच हो जाएगा। तो वो ऐसा नहीं चाहते कि उसका जो बेटा है वो उनसे दूर चला जाए, इसलिए वो कहते हैं कि वो अपने बेटे को प्रोडिगल बनने देंगे। तो यूजुअली क्या होता है कि जो चिल्ड्रन होते हैं वो अपने कामों में लगे रहते हैं और जो पेरेंट्स हैं वो अपने कामों में लगे रहते हैं, जिसकी वजह से जो चिल्ड्रन है वो अपनी ही दुनिया बना लेते हैं। तो ऐसा यहाँ पर जो father है वो नहीं चाहते, इसलिए वो कहते हैं कि वो अपने बेटे को प्रोडिगल बनने देंगे और वो उसे रोकेंगे टोकेंगे नहीं, जिसकी वजह से उनका जो बेटा है वो उनसे दूर नहीं जाएगा, उनसे डिटैच नहीं होगा। आगे जो father है वो कहते हैं कि वो उसे माफ़ करने के लिए तैयार है और वो कहते हैं कि वो जानते हैं कि उन दोनों के बीच में बहुत ही ज़्यादा सौरो है, उनके बीच में जो दूरियां हैं उसकी वजह से उन दोनों के बीच में बहुत ही ज़्यादा सौरो है और वो कहते हैं कि वो उसे माफ़ करने के लिए तैयार हैं और वो फिर से उसे पहले की तरह ही प्यार करना चाहते हैं। फोर्थ स्टैंजा है, father and son we both must live on the same globe and the same land. He speaks I can not understand myself why anger grows from grief. We each put out an empty hand longing for something to forgive. इस स्टैंजा में जो father है वो कहते हैं कि father और सन को दोनों को एक साथ रहना चाहिए, एक ही ग्लोब पर रहना चाहिए, एक ही लैंड पर रहना चाहिए, यानी कि दोनों के बीच में डिस्टेंस नहीं होना चाहिए। He speaks I can not understand. आगे जो father है वो कहते हैं कि उनका जब बेटा बात करता है, वो कुछ बोलता है तो वो समझ नहीं पाते हैं। इसके बहुत सारे रीजंस हो सकते हैं। उनके बीच में जो दूरियां हैं वो हो सकती है, उनके बीच में अच्छी बॉन्डिंग नहीं है ये भी हो सकता है, उनके थिंकिंग्स अलग हो सकती है जिसकी वजह से ये होता होगा, या फिर उनके बीच का जो जनरेशन गैप है इसकी वजह से वो उसको समझ नहीं पाते होंगे। तो जब वो उसे समझ नहीं पाते हैं तो उनके बीच में एक सौरो पैदा होता है, वो बहुत ज़्यादा उदास हो जाते हैं, जिसकी वजह से वो सौरो जो है वो एंगर में बदल जाता है, वो गुस्सा हो जाते हैं और वो छोटी-छोटी बातों पर गुस्सा करने लगते हैं।
तो आगे जो father है वो कहते हैं कि भले ही ऊपर से वो दोनों एक दूसरे से नाराज़ हो, लेकिन अंदर से वो दोनों एक दूसरे से प्यार करते हैं और इसी की वजह से वो दोनों एक दूसरे के सामने खाली हाथ बढ़ाते हैं और वो बहाना खोजते रहते हैं ताकि वो एक दूसरे को माफ़ कर सके और एक दूसरे के साथ बात कर सके।
We each put out an empty hand longing for something to forgive. यानी कि वो दोनों ही खाली हाथ बढ़ाते हैं और वो कोई ना कोई बहाना खोजते रहते हैं ताकि वो एक दूसरे को माफ़ कर सके, एक दूसरे से बात कर सके।
तो दैट्स इट, ये था हमारा पोएम का एक्सप्लेनेशन। आई होप आप लोगों को समझ में आ गया होगा। तो जिन्होंने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया कर देना और वीडियो को लाइक कर देना। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।